कई साल पहले मैंने अपने जीवन का सबसे मुश्किल फैसला लिया पंद्रा एकर जमीन होने के बाद भी मुझे अपनी रोजी रोटी के लिए मुंबई जाना पड़ा बहुत कम बरसात होने के कारण हर साल मेरी कोई भी फसल उग नहीं पाती थी मुंबई में मजदूरी करके जो मैं रोज के पचास रुपे कमाता था उस समय वो गाउ में किसान बनने से बहतर था यादव दादा ठांगे की कहानी भारत के करोडों किसानों की कहानी है एक ऐसा देश जहां आधी से ज्यादा आबादी अपनी रोजी रोटी के लिए खेती पर निर्भर है वहाँ बारिश की एक-एक बूंद हर किसान के लिए जीवन रेखा है हाला कि भारत को अत्यधिक वर्षा का बर्दान प्राप्त है फिर भी देश के कई क्षेत्र बारिश की एक-एक बूंद को तरस्ते हैं इस जल संकट के कारण है खराब व्यवस्था, अक्षम यूजनाय और पानी की बरबादी इसके साथ ही बदलती आबादी और जलाशियों का दोहन तीजी से जल संकट के कारण बन रहे हैं जल वायू परिवर्थन के साथ भारत के जल संकट ने एक अत्यधिक भयंकर तस्वीर फ्रस्तुत कर दी है जहां भारत के कई प्रदेश प्रक्रती के प्रकूप से संगर्श कर रहे थे वहीं महराश्ट्र का एक गाव फसलों की खूब पैदाबार कर रहा था मैंने अपना गाव 1965 में छोड़ा और 35 साल मुंबई में रहा कुछ सालों बाद मैंने सुना की मेरे गाव के लोग बरसाथ के पानी को बचा कर सूखे का सामना कर रहे थे मैंने अपनी नौकरी छोड़कर अपने गाव हिवडे बजार वापस आने का फैसला किया जो सूखे कुए मैं छोड़कर गया था उनमें अब मेरे खेतों के लिए खूब पानी था मेरे गाव में सामुदायक सहयोग से जो काम हुआ है वो किसी चमतकार से कम नहीं है महराष्ट के एहमद नगर जिले की सहयाद्री पहाडियों में बसा गाव हिवडे बाजार ऐसे क्षेत्र में बसा है जहां बहुत ही कम वर्षा होती है जबकि सहयाद्री की पश्चिम में स्थित कॉंकर में सालाना 4000 मिलिमीटर वर्षा मापी जाती है वहीं दूसरी ओर हिवडे बाजार जो की सहयाद्री के पूर्व में स्थित है साल में केवल 400 मिलिमीटर वर्षा प्राप्त करता है मौनसून के ना होने और सूखा पढ़ने के बावजूद इस गाव ने हार नहीं मानी भारत के सबसे सूखे और बंजर इलागों में से एक माना जाने वाला हिवडे बासार आज रेगिस्तान में जल्स रोत की तरह है कम्यूनिटी इन्वाल्मेंट पानी में काफी ज़रू है कि वह अमरी गाव में यह सारी प्राप्लेम्स क्यों है इतनी कम बारिश है, माइगरेशन है, यह कोई रुपता नहीं है गाव की आहलात खराब है, तो आहलात में सुधार लानी है सन 1989, हिवडे बाजार का भाग्य पलटने का शुरुवाती दौर माना जाता है गाव वालों ने एक जो ठोकर पोपट राव पवार को गाव का मुख्या चुना और उनकी प्रगतिशील द्रश्टी में विश्वास किया पवार ने हर एक गामवाले को पानी की उपियोगिता का महत्व समझाया हिवडे बाजार की मिट्टी सतही है और इसकी उपजाउग शमता कम है लेकिन गामवालों को एहसास हुआ कि उनकी परिशानियों का हल भी इसी मिट्टी में है हिवडे बाजार के लोगों ने गाम में बरसात के पानी से सिंचाई का एक वाटरशेड याने जल विभाजन कारिक्रम शुरू किया जल विभाजन व्यवस्था जल के परंपरागर प्रबंधन की वो व्यवस्था है जिससे बरसात के पानी को आसानी से रोका और जमा किया जा सकता है गाम वासियों ने गाम के चारों और पहाडों के उपरी क्षेत्रों में गहरी नालियां खो दी ये कॉंटूर ट्रेंचेज याने सामोच नालियां पूरे पहाड पर खुदे ऐसे गड़े हुते हैं जो बरसाती पानी के बाहाव की दिशा के 90 डिग्री के कोन पर खो दे जाते हैं बारिश का पानी सीधा इन गड़ों में गिरता है इन गड़ों की खुदाई के दौरान निकली मिट्टी को पौधे लगाने के लिए एक उपजाओ जमीन का रूप दे दिया जाता है जब वर्शा हुती है तो पानी नालियों में बहने लगता है और मिट्टी में जाकर पानी मौझूद रहता है जलब विभाजन के मध्य भाग में मिट्टी को इकठा किया गया ताकि उपर से नीचे आते पानी को जमा किया जा सके ये मिट्टी के चोटे चोटे धेर काली मिट्टी को सुसंबद्ध करके बनाए गये हैं क्योंकि इस तरह की काली पानी को आगे बहने से रोकने का कारे करती है। इसी के साथ ऐसे धेर पानी को सीधा मिट्टी में रसाते हैं। अतिरक्त पानी मिट्टी के धेरों के बीच से बहता हुआ निचली सतय तक पहुँचता है। निचले भाग के इलाकों में खेतों को हिस्सों में बाट कर समतल किया गया है जिससे बरसात का पानी रुक कर सीधे बहां की मिट्टी में रिस्ता है मिट्टी और पानी के संग्रक्षन के समान से धान्त पर काम करने वाले ऐसे और भी ढाचे पूरे गाउं में बनाए गए है नाली के अवरोधग और बिखरे गोल पत्थर उपरी भाग के इलाकों में पानी की गती को कम करते हैं और मिट्टी का कटाव रोकते हैं पानी की छिद्र वाली टंकियां और सिमेंट के धेर धारा के प्रतिकूल बहते पानी को जमा करने में मदद करते हैं वर्शा विहीन महीनों में ये पानी मिट्टी में समाता है और भूमिगत जलसतर को बढ़ाता है सिंचाई के लिए भरपूर पानी मौजूद होने के साथ इन सूखी चट्टानों में भी हरियाली दिखाई देने लगी है जल विभाजन कारिक्रम की असाद हरन सफलता के बाद हिवडे बाजार में वापिस लोटने वाले 40 परिवारों में से एक है पोपट राव बोरकर का परिवार इन परमपरागज जल विधियों के कारण गाव के कुओं में पानी बढ़ा है और मिट्टी में नमी की वृद्धी हुई है हिवडे बाजार के अन्यकिसानों की तरह बोरकर भी बढ़ती पानी की उपलबधता को फिजूल बरबाद नहीं करना चाहते थे उन्होंने परमपरागज बाड सिंचाई की बजाए ड्रिप सिंचाई का फैसला किया है पुप सिंचाई प्याइन कि पानी कंम लगता है स्रंब्यक्ता बड़ता है हूथ और जमी के सुभिक बी अच्छे होनऄ ऑर पैदावाज भी निकलती हुचई पहले के आलत तो बहुत कम थी, पानी कम मिलता था, तो उस हिसाब से गाउवाले क्रॉपिंग प्रेटर्न लेया जाता था, जवार बाजरा, जिसके पास पानी है, उसके पास गेवुर, लेकिन वाटर ओडिट शुरू होने के बाद में, गाउवालों ने हर महिने में यापर उपन वेल से उआपर ओडिट किया जाता है, जो लेवल लिया जाता है, तो उस हिसाब से यापर कौपिंग प्रेटर्न ले आ जाता है, और उसमें डाहिसःत्याव याद 3-17-5- bon tactics रेकिन पास घ्ड़ू होने के बाद में, अब Äसमें कितना प्रटर्श होना होने के साहना ह हिवडे बाजार की सफलता की कहानी का आधार है 1300 से अधे काबादी वाले इस गाउं ने मिल जुल कर फैसला किया कि जरूरत से जादा पानी के इस्तमाल वाली नकदी फसलें जैसे गन्ने और केले पर रोक लगाई जाए बे रोक टोक चारा चरने पर प्रभावी रोक से चारे के उदबादन में बहुत बढ़ोत्री हुई है पहले मेरे पास जमीन थी और कोई पैदावार नहीं थी लेकिन जल्ब विभाजन के बाद मेरे खेतों में हमेशा बहुत पानी रहता है अब मैं खूब घास उगा सकता हूँ और मेरे पशियों के लिए खूब चारा भी होता है पानी ने मेरे परिवार को नई जिंदगी दी है आज हिवडे के सत्तर प्रतिशत लोग डेरी उदबादन को अपना दूसरा व्यावसाय मानते हैं गाम का स्थानिय डेरी को आपरेटिव एक सफल व्यापार का रूप ले चुका है क्लाइमेट चेंग, ग्लोबल वार्मिंग, बारिज, पानी और नजाने इस जिसी कितनी समस्याओं को लेकर फूरी दुनिया भर में यह हंगामा हो रहा है लेकिन हुरे बाजार में इसी किसी चीज को लेकर कोई प्राब्लम नहीं है कोई समस्या नहीं और इसका एक ही करना है कि पिछले 20 साल से हमने जो संगटित होके जो काम किया है अभी पूरे साल भर में पानी की कोई प्राब्लम गाउ में नहीं होती और पानी की प्राब्लम नहीं है तो बाकी की सब प्राब्लम खतम होगी और माना कि ये किसी चमतकार से कमने है और ये चमतकार हर एक गाउ में हो सकता है लेकिन सब ने सोचना चाहिए कि हिवडे बाजार में हो सकता है हम क्यों ने कर सकते हैं जल प्रबंधन में असाधारन योगदान की सराहना करते हुए भारत जरकार ने सन 2008 में हिवडे बाजार को राष्ट्रिये जल सम्मान प्रदान किया हिवडे बाजार में आज भी बहुत सीमत वर्षा होती है लेकिन जो बदला है वो है गाम वालों का इस पानी के प्रती रवाईया और मानसिक्ता पानी है तो हमारा जीवन है अगर येक भी पीछे हड़ गया तो हम लोग काम ने कर सें सिर्फ पानी के कारण ही आज हम बहतर जीवन जी रहे हैं पानी लाने के लिए पूरे गाउन ने एक साथ काम किया जिससे हमारी जिंदगी बदल गई एक ऐसी भूमी में जहां बरसों से पानी के बारे में गाए गीतों की गून सुनाई देती है हिवडे बाजार के आम किसानों ने एक नई कहानी रची है इन बीस सालों का सफर हिवडे बाजार के लिए हिम्मत और होसले का रहा है ये एक ऐसा सफर है जिसका कोई सानी नहीं लेकिन यकीनल ये एक ऐसी कहानी है जो दुनिया भर में हिवडे बाजार जैसी अनेक कहानियों को प्रेणा दे सकती है जो दुनिया भर में हिवडे बाजार जैसी अनेक कहाना भर में हिवडे बाजार जैसी अनेक कहानी है जो दुनिया भर में हिवडे बाजार जैसी अनेक कहानी है